हेलो बच्चों कैसे हो आप लोग आज क्लास 9 का triangles का पार्थ 3 लाए हैं तो चली चलते हैं आज का पहला question है in triangle ABC if angle B equal to 76 angle C equal to 48 find A देखिए sum of the angles of triangle equal to क्या होता है 180 यहां क्या है एंगल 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 बी प्लस एंगल सी इक्वल टू क्या होगा है एंगल सी इक्वल टू क्या होगा 180 अब आ का वेलू दिया हुआ है अनल एका वेलू दिया हुआने तो अंगल ए को लिखते हैं प्लस B का वैलु है 76 डिग्री प्लस एंगल C इक्वल टू 48 डिग्री एंगल A प्लस दूनों को एड्ड करते हैं 124 इक्वल टू 180 एंगल A इक्वल टू क्या हो गया 180 मानस 120 124 डिग्री देते चले साथ में एंगल A का वैलू 56 डिग्री हो गया इसका अंसर याद रखे जो एंगल सम अब दा अंगल से न ये 180 इसको लिखना मनना भूलें ठीक है 180 डिग्री होता है इसको लिखना ना भूलें question number one complete question number two the angles of a triangle are in the ratio 234 find the angles 234 कर ratio में ठीक है let the angles are देखिए first में हम लोग angle A equal to मान लेते हैं 2x angle B equal to मान लेते हैं 3x और angle C equal to 4x ये चीज लिखना ना भूलें and we know that sum of the angle sum of the angles is 180 ठीक है अब देखिए angle A plus angle B plus angle C क्या होगा 180 angle A plus angle B plus angle C equal to 180 2x plus 3x plus 4x equal to 180 degree ठीक है 2 plus 3 5 plus 4 9x equal to 180 degree x equal to क्या होगा 180 by 9 9 1 जा 9, 9 2 जा 18 x equal to क्या होगा 20 degree x का भेल में निकल गया साथ में हम लोग अब angle A, angle B और angle C निकलना ठीक है therefore angle A equal to 2 into 20 40 degree होगा एसका, angle B equal to 3 into 20 60 degree होगा एसका, angle C equal to 4 into 20 80 degree, 80 degree होगा एसका, एसका, question number 2 complete question number 3, जेक ही in triangle ABC if A plus B equal to 125 and angle A plus C equal to 113 degree, find A, B and C, angle का निकलना एसका, देखिए angle A plus angle B equal to 125 इसको equation 1 माल लेते हैं अगल A plus angle C equal to 113, इसको equation 2 माल लेते हैं adding equation 1 and 2 adding equation 1 and 2 angle A plus angle B plus angle A plus angle C A plus B होगया, A plus C होगया, ठीक है, equal to कितना होगा, 125 plus 113 देखिए ये जो है A, B और C को एक साथ में लिखते हैं angle A plus angle B plus angle C plus angle A A, B और C को एक साथ लिखते हैं उसके बाद जो है angle A को यहां लिखते हैं, ठीक है equal to क्या हो जाएगा, दोनोंको add करते हैं 8, 3, 2, 238 degree A plus B plus C क्या होगा, 180 angle A equal to 238 equal to क्या होगा, 238 degree angle A equal to क्या होगा, 238 minus 180 angle A equal to क्या होगा है, value निकल जाएगा इसका, value निकल जाएगा, 0, मैं 0 खटेगा, angle A equal to क्या होगा, 8, 5, 58 degree ठीक है, angle A निकल गया है, अब आप angle A का value जो है, equation 1 में रख देंगे, या 2 में रख देंगे, putting the value of A, putting the value of A in equation 1, equation 1 क्या था? angle A plus angle B equal to 125 एक अबलू रख देते हैं, 58 plus B equal to 125 angle B equal to 125 minus 58 angle B equal to क्या होगा, 67 degree, ठीक है, angle A निकल गया, angle B निकल गया, अब अब अगल C का निकलना है, ठीक है? from equation 2 from equation 2 ठीक है, angle C angle A plus angle C angle A plus angle C कितना है, 113 degree एंगल A का भेलू 58 डिग्री प्लस एंगल C इक्वल टू 113 डिग्री अब देखिए अंगल C निकल गया 113 में 58 घटा देंगे 55 डिग्री एंगल C इक्वल टू क्या हो गया 55 मतलो एंगल A B और C का भेलू निकल गया एक साथ अप्लिक देंगे क्वेशन नूमर 3 कम्प्लेट क्वेशन नूमर 4 दा सम अफ टू अंगल्स अफ ट्राइंगल इस 116 डिग्री और दिफ्रेंस इस 24 डिग्री फाइंड दा मेजर अफ इच अंगल्स अफ दा ट्राइंगल देखिए क्या है इसमें लेट एंगल ए प्लस अंगल बी इक्वल टू कितना दिया हुआ हुआ 116 डिग्री 113 डिगरी इसको इक्वेशन बॉन माल लेंगे हैंigल इंगल एthe 218 डिग्री एटी को टोलू कितना दिया 24 डिग्री इसको इक्वेशनренं तो माल लेंगे लेकिन इसमें एक सी lifts एंगल ए बड़ा होगा तभी होगा आप इसमें लिख देंगे तो अच्छा रहेगा वेर एंगल ए इस ग्रेटर देन एंगल बी ठीक है और एक्वेशन 1 & 2 को एड़ करना है एड़िंग एक्वेशन 1 & 2 एंगल A प्लस एंगल B एक्वल तो 116 डिगरी एंगल A माइनस एंगल B एक्वल तो 24 डिगरी इद B भी कट जाएगा 2A इक्वल तो क्या हो जाएगा 6,4,10,4,140 एंगल A इक्वल तो क्या हो जाएगा 140 बाइ 2 70 हो जाएगा इसका एंगल A इक्वल तो 70 देर्फोर फ्रम एक्वेशन 1 फ्रम एक्वेशन 1 70 डिगरी A का जगा 70 है और B के जगा में क्या है B रख देंगे इक्वल तो 116 इससे आपका एंगल B निकल जाएगा जहां हम लोग 116 में 70 को खटाएंगे माइनस होगा 70 ठीक है एंगल B इक्वल तो क्या हो जाएगा 6 4 46 देखिए एंगल A और B निकल गया अब एंगल C निकल ला होगा एंगल C इक्वल तो क्या लिख सकते हम लोग 180 माइनस एंगल A प्लस एंगल B 180 अंगल A क्वैलो कितना था 70 प्लस 46 अंगल C इक्वल तो क्या हो जाएगा 180 माइनस 6 11 एंगल C इक्वल टू 64 डिग्री यानि कि एंगल A और एंगल B और एंगल C का भेलो निकल गया आप एक साथ लिख देंगे question number 4 complete चलिए आज का अनतिम question के और बढ़ते हैं इससे पहले अगर आप चैनल में नहीं है तो जरू से जरू सब्सक्राइब करें ज्यादा ज्यादा शेयर करें ताकि मैं ऐसा ही वीडियो लेके आते रहे हूं चलिए question 5 को चलते question 5 है in a right angle triangle one of the acute angle measure 53 degree find the measure of the each angles of the triangle इसमें देखिये एक angle जो इसमें 90 degree है ना let angle A equal to 90 degree जो right angle triangle है और angle B equal to 53 degree degree okay sum of the angles of a triangle is 180 देफर क्या होगा देखिए अगल A प्लस अगल B प्लस अगल C इकवल टो क्या हो गया 180 होगा अगल A का बेलु रखते हैं 90 डिगरी प्लस अगल B 53 डिगरी और अगल C इकवल टो 180 डिगरी एट कर दें तोनो को 3 और 14 143 डिगरी plus C equal to 180 डिगरी एंगल C equal to 180 minus 143 डिगरी ठीक है एंगल C घटा देंगे इसको 7 3 37 डिगरी एंगल A, एंगल B और एंगल C का value निकलने के साथ ही आज का question number 5 complete होता है साथ ही आज का class भी complete होता है तो ऐसे ही classically बने रहे हैं चैनल को like करें, comment करें, share करें और subscribe कुण ना भूलें Thank you